मेरे दैसे ही दिना कुछ किये निरोग बन सकते हैं और इसलिए मैं याद केता हूं हमारा मीशन बन गया है World Without Medicine दवा रहे दुनिया तो यह संभव है आगर हम देख सकते हैं सारी शुरुष्ठी में जबतिश रुष्ठी का सुरुजन हुआ आज तक सुरुष्ठी के सभी प्राणी चुरसी लाग युनिया बताई जा रगी है किसी को दवाएं के अवशक्ता नहीं पड़ी किसी को योगासन प्राणायाम बे के या दुरा नागा या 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 ना हौं हवन कुछ भी करने के अवशक्ता नहीं पड़ी इतना प्राणा के आवशक्ता पड़ी ना मंदिर मंदित गुल्द्वारत चल जाने के आवशक्ता पड़ी अपने रोग हटाने के लिए क्योंकि रोग ही नहीं है तो हमारे लिए पीखे संबव है तो हमें क्यों रोग हुए यह सबसे पेले देखना होगा और रोख की जड़ क्या है एक जड़ को ही उखाड के ठेंग देंगे तो अब रोख रहेगा है यह नहीं और एक बार तो निकल गया दो बारा ना आ जाए इसके लिए हमें क्या देखना है क्या खयार रखना है यह समझ लेंगे तो हमारे दिवर में कभी रोख नहीं आएंगे जैसे हमारे लिए हैं तेरी साल से इसके पहले जों मैंने आपको बताया मैं भी बहुत बिमार था मेरी पत्नी भी बिमार थी मेरे परिवार के सदर्श्यों भी बिमार थी आज कोई बिमार नहीं है, पेसा से न मैंने कुछ कोई भी दवाई या ली है, न मेरी पत्मी नहीं ली है, क्यों रोगी नहीं, जब रोगी नहीं तो दवाई केज़ी, और दवाई जो मैंने आपको बताया, केवल, टैबलेट्स, या तो इंजेक्शन, या तो काड़ा, पावडर, इसको मैं दवाई नहीं केता, पेसे मैं रिपीट करता हूं कि दवाई की डेफिनेशन यहां है, रोग नाभूदी के लिए किया जाता कोई भी प्रयास, जो भी हम प्रयास करते हैं, ये सारे प्रयास, इसका नाम हम दवाई के पे हैं, एनिवे, तो इतनी पुर्व उमी का, के बाद हम, रियल ट्रेक्ट पे आके हैं, कि इसमें क्या तबलाव करना है, तो पहले मैं आपको, सुजाओ दूंगा, जो अन्भोग निचोड, डिटेल में सारी बाते हैं, हम बाद में समझेंगे, लेकिन निचोड में आपको दे देता हैं, तो यह यहाँ हैं, दो ही बाते, एक है रोग का कारण, दूसरा है रोग का निवाराण, तो रोग का कारण, यहाँ कौन सा मना गया है, तो भगवान ने गीता दिमें, अध्यार सत्रा, श्लोक नव और दस में बताया है, कि राजसी और ताम से जगों को प्रिय भोजन जो है, रोगों का कारण, फिर से रिपीट करता हूँ, अध्यार सत्रा, श्रिमत बगवद गीता, श्लोक नव और दस, इसमें बगवान ने बताया है, रोगों का कारण, ताम सी और राजसी जगों को प्रिय ऐसा भोजन रोगों का कारण है, ऐसा भोजन खाने से रोग होते हैं, और रोग होने की वज़ा से आयू कम हो जाती है, हमारा जो शाक्ती कम हो जाती है, कमजोरी आ जाती है, और इसका परिणाम यह होता है, कि हमारी काम कर सकते हैं, हमारी कारण शम्ता भी नहीं रहे पिए, तो फाइनशल यह पूर हो जाते हैं, यानि कि जिवन में दुख आ जाता है, तो इस सारा कारण, इसके मूल में कुछ है, इसकी जड़ में कुछ है, तो इसे हम कहेंगे, और यूग्य आहार, जिससे लोग होते हैं, और सारी समश्याएं, जिवन में बदी रहती हैं, तो आठवे स्लोक में बताया है, वो ही हद्याएं, श्रिमत बगवार्द कीता के चेक्टर 17, हद्याएं 17, श्रोक आठ इसमें बताया गया है, कि साथविक जनों को प्री ऐसा बोजन खाने से, शरिर में कभी रूप नहीं होता, और शक्त ही बनी रहती है, बुद्धी बाल, और सुख जिवन में बना रहता है, तो एक बात यहाँ, मेरे लिए स्पष्ट हो गई, कि रोग का संबन, आज तक हमने जो भी माना, एलोपेटी ने मिक्टेरिया से माना, आईरोएज ने वाद्पित कब्स से माना, अपनी-अपनी मानियता है, अपनी-अपनी बिलिफ, और जो मैंने पहले ही आपको बताया, कि मानियता के हिसाब से कारे होता है, और कारे के हिसाब से नतीजा, रिजल्ट, परिणाम मिलता है, तो अब मेरी मानियता बदल गई, आज तक मैं वही सच मानता था, जो विज्ञान ने बताया था, जो आयर्वेज ने बताया था, जो और किसी ने बताया था, अब मेरी सोच बदल गई, अब मेरी मानियता बदल गई, कि रोग का ये लिए कोई कारण है, तो एक और मात्र एक है, और एक है, तो योग्या आहा, और निरोग रहना है, तो एक ही ज़रूरी है, योग्या आहा, तो दोनों के बीच में एक बात देजागी है, सिंस बर्थ हमने सही खाया, तो तो बराबरे, लेकिन हमने ज़र्म से लेकर आज तक तामसी और राजसी ज़र्णों को प्रिय ऐसा हो जाना, यानि कि जो रोग के लिए जिम्मेवार है, रिस्पॉंसिबल भो डिजिल, ऐसा बोदम ही खाया, तो अब निरोग कैसे हो सकते हैं, निरोग है तो तो आहार है, साथविक जनों को प्रिय ऐसा, कभी रोग नहीं आएगा, लेकिन आज रोगिष्ट है, तो रोग को कैसे आटाया जाए, तो इस सारे शास्त्रों ने बताया है, चाहे हिंदु का हो, चाहे मुस्लिम का हो, चाहे प्रिश्यन का हो, चाहे जैनों का हो, चाहे शिखों का हो, चाहे किसी का भी हो, सब्भी ने उपवास का महत्व बताया लेकिन उपवास को भी हमने गरत अर्थ करके उपवास कर लिया और उपवास से जो फाइदा मिलना था वो भी नहीं दिया तो आए दिखते हैं कि सबसे पहले जरूरी है हमारे लिए कि रोग को हटाए हर कोई मानव आज बीमार है चाहे संसारी हो सन्यासी हो चाहे वैल हो डॉक्टर हो या और कोई चिकित सक हो हर कोई आदमी आज दुनिया में बीमार है रोग इस्ट्रे तो रोग को कोई से हटाया जाए तो इसके लिए आईर्वेट ने हमें बताया है लंगनम परम आउशदम लंगनम परम आउशदम पूरा मेडिकल साइन्स आगया लंगन परम आउशदम यानि कि और कोई आउशदियां की आउशदम ना कोई दवायां ना कोई एक्सरसाइज ना कोई योग आप्राणा है कि नफिंग दूएं केवल लंगन काफी है क्योंकि परम सबसे उंचा परम हम कहते हैं आत्मा तो बहुत है लेकिन परम आत्मा एक ही है वैसे आउशदियां ने बहुत दनाए लेकिन परम आउशदियां जो है एक ही है और वो है लंगन तो लंगन का अर्थ यहां है ना कुछ घाना ना कुछ पीना पेट में कुछ भी नहीं डालना देखो, बहुत ही इसमें ध्यान देना आवशक है जिसको भी रोग हटाना है रोग अपने आप हट जाएंगे, आप देखेंगे रोग के लिए यहां कुछ नहीं करना है डायमीटेस वालों को यह करना, बीपी को यह करना इसको एक करना इसको कुछ भी नहीं केवल एक बार है कि लंगन कर लो आपके लोग अपने आप भाग जाएगे क्यों यह भी बता रहा है कि आहारम पजती शिखी शिखियानी जट्राग नहीं जब हम कुछ पेट में डालते हैं आहारम 35 शिखी से हम आहार कहते हैं कुछ भी पेट में डालते हैं चाए कोफी हो दवायां हो और कोई खाने की चीज हो या तो पानी भी हो पानी का एक ब्यूंद भी पेट में गया तो इसको पताने में हमारी वाइटल पावर हमारी जीवदी शक्ति हमारी जान शक्ति शिखी यानि कि चट्राग नी काम में लग जाती हैं तो आहरम पतिश्य की दोशान आहर वर्जिता यानि कि जब हम कुछ नहीं लेते हैं आहर वर्जित कर देते हैं वर्जित करना यानि बंद कर देना जब कुछ भी पेट में नहीं डालती है तब जो ये जट्राग नहीं है अभी इसके पास कुछ काम नहीं है कुछ डाला तो मचाने में लगती है बाद में निकालने में लगती है जबकि कुछ डालते ही नहीं है तो आप इसके पास कोई काम नहीं है अब फ्री है वो तो क्या करेगी तो यह यहां आयर्वेड ने बताया है कि दोशान आहर वर्दिता जब पेट में कुछ नहीं डालते तो यह जो हमाई दिट्रागनी है दोशों को निकालती है तो शरीर में से जब दोश निकल जाते हैं शरीर निर्दोश हो जाता है निर्मल हो जाता है स्वच्छ हो जाता है स्वच्छ हो जाता है हम देखते हैं हमारी कार में कुछ ऐसा है गरबड़ी आ गई तो क्यों आई वहां और कुछ नहीं है आप देखेंगे केवल कुछ न कुछ पुड़ा किचरा आ गया इसको हटा गई साथ कर लो हां भी से अखी तरह से कार चल दे लोगी तो यह भी एक कार है यह यंत्र है यह भ पुड़ी कच्री जो दोश बर गई है तो इसको हटाना है और हटाने के लिए रास्ता बताया गया है लंगन नखाना नशीना तो देखो हम कुछ नहीं करते करता है कौन जट्रागनी या तो शेरिट खुद या तो शेरिट के अंदर बेठा बगवान बगवान कहते हैं ना हम विश्वान रोगुत्वा प्राणी नाम पे हम आस्तिका प्राणा पाना समाय उत्तपचा में अन्नम चतुरुड़ा तो यह तो बगवान अंदर बेठा है इसको यदि मोका देते हैं हम तो इस तुरन दोश निवरूति का काम शुरू कर देते हैं और शरिट को पूश करके छोड़ेगा लेकिन यदि हम मुखा देते हैं तो आज तक हमने मुखा ही नहीं दिया उठने के साथ खाना शुरू कर दिया कि इसे अंदे फास के के यह अभी पचा नहीं पचा तो लंच ले लिया यह भी पचा नहीं पचा दिनर ले लिया बिच बिच में कहीं कोई चाए नास्ता स्नेक्स ऐसा कुछ ले लिया तो इस शरिट को कभी सभाय का मुखा नहीं मिल रहा है हम नहीं देते हैं शरिट को तो सभाय करनी लेकिन हम भोका देंगे तब साथ करेंगे ना हो तो अब जरूरी है मोका देना सुविदा प्रदान करना सफ़ाय के लिए इसको शरीर को खुद गो या तो अंदर बेटे बगवान को तो यह लंगन है यह निर्जल उपवास है यह रोजा है कि जब हम शरीर के अंदर कुछ नहीं डाजते तो उसे वक तुरंग हमारा शरीर खुद को साथ करने में लग जाता है तो यह जब सफ़ाय हो जाती है शरीर सच्छ हो जाता है और सबस्थ हो जाता है इतनी सिंपल बात है देखो आप देखेंगे कि यहीं सारा बाइलोभी सारा मेडिकल साइंस इसमें ही आ जाता है कोई मेडिकल साइंस के अब आपको आवशक्ता नहीं रहेगी कोई एक्ससाइब योगा प्रानायाम रेकी कुछ भी करने की अब आवशक्ता नहीं रहेगी क्यों शरीर सच्छ हो गया शरीर सच्छ हो गया शरीर में कोई रोग नहीं रहे तो अब उच्छ करने की अब शक्ता नहीं रही तो रोग को हटाने जी लिए एक ही बात काफी है समझना कि शरीड को स्वच्छ रखा जाए मुझे बखता है सभी के समझ में ए बात आ गई होगी यदे हम स्वच्छ रेना चाहते हैं तो स्वच्छ रेना जरूरी है स्वच्छ केवल बाहर ही सपाय नहीं आंत्रिक दी जैसे मेरा नाम जोकर में कुछ ऐसा आता है न ए भाय जरा देश के चलो उपर ही नहीं नीचे दी तो हम इसे कहते हैं कि ए भाय जरा शफाय करते चलो बाहर ही नहीं अंदर भी तो ए शफाय की बात चलती है तो एक जूश जो आपको यहां से दिया जाएगा अभी रेडी है अब जायेंगे पिने को इसके पीवे शफाय बात पूरी कर लें तो अंदर की शफाय करना है आज तक बाहरी सफाय उन्हें बहुत बहुत और मैंने देखा आए इंडिया में बाहरी सफाय कम हैं अंदर की सफाय भी नहीं है जबकि दुबई और यहां केनरा यहां यूरे से पश्चिमी जगत में बाहरी सफाय बहुत ही है इतना खर्च इतना खर्च समय का डं का बाहरी सफाय के पीछे लगाते हैं लेकिन अंदर से साथ नहीं है इसलिए यहां भी इतनी ही बिमारिया है जितनी जो गंदारा हम कह सकते हैं इंडिया है और कोई भी वहां जितने रोख है इतने ही यहां है मैं तो मैंने देखा है इससे भी ज़्यादा यहीं है कैंसर जितने इंडिया में होते हैं इससे ज़्यादा यहीं होते हैं सुकीन डिजिग या तो यह जो कहिए हैं इंडिया में इससे ज़्यादा यहीं है तो एक कंपिरिजन मैं इंडिया और एक कोई पर्टिकुलर देश प्रदिश की नहीं करता है मैं यह इंफेसाइज करने की कोशिश कर रहा हूं इसके लिए मैं जोर दे रहा हूं कि अंदर की सफाई सबसे जुरूरी हो चाहे कोई इंडिया में रहते हो चाहे कोई एबरोल रहते हैं जो भी अपने को निरोग रखना चाहते हैं सबी के लिए जरूरी है कि अंदर की सफाई भी साथ साथ रखें मैं ऐसा केहता हूं कि बाहरी सफाय है बहुत अच्छी है लेकिन इसका दो मार्क से एक पेपर जो है हमारा हंडेड मार्क का बाहरी सफाय का मैं दो मार्क देता हूं और अंदरुनी सफाय का नाइंटी एक मार्क से तो हमें देखना है कौन सी सफाई के हमें जालव जोद देना है तो जब हम शरिल को मोका देखे हैं ना कुछ खा के ना कुछ पी के लंगन करके उपवास करके रोजा रखके तो शरिल अंदर से खुद की सफाई करता है तो जहां तक लंबा, लंबे समय तक मोका देंगे, तो यह अच्छी तरह से अपने सफाई का काम कर सकेगा, तो जब सफाई का मामला ही है, तो यह तो खुद शरिट करता है, अगवान करता है, हम कुछ नहीं करते हैं, हम तो मोका देते हैं, तो यह हमारी फर्ज होती है, हमारा करता है कि हम भी सहायता करें, तो हम दो तरीके से सहायता करते हैं, एक एनिमा लेकर करतें, बड़ी आँप को साथ करतें और दूसरा है जो अभी हम जियुषपिनम को जाएंगे, जोसकी रेस्पी मुझे पता है हर कोई पुछेंगे तो मैं पहले ही बता देता हूँ पालक और धनिया मात्रा की यहां कोई वो नहीं है आपको जो ठीक लगे जितना बनाना है दोनों इक्वल जितना आप पालक लेलो उतना ही धनिया लेलो इसमें डोकी का एक ठुगड़ा पर है 50 ग्राम इतना कुछा यह ज़्यादा कम कर सकते हैं आपके स्वाज के अनुसार इसमें अधरफ डाल दो स्वाज के लिए मीठानि यानि की करीपत्ति पुदिना जो पान चबाते हैं अधर के पान बनारा स्वाला है खुल जाए बंद अकल का सावला तो ऐसा पान जो है यह भी आपको अंदर डालना है तो डाल सकते हैं लेकिन अवश जो डालना है सभाई के लिए है तीन प्रोजन आउले फ्रेश मिल फ्रेश नहीं तो जो प्रोजन और यह भी कर्विनने नहीं है तो आउले का पावडर अउल्जा सभी ने देखा होगा नहीं देखा है तो यहीं से आपको इखाया जगा आप देख लेना तो तो ऐसा जूस जो भी हमारे लिए प्यार है, तीन आवले हर हमेश पेट में इसका रस चाना चाहिए, स्वादिश मनाएंगे जो स्वाद हम यहां पिएंगे आपको पता चलेगा, स्वाद है स्पाइसिस का मसाले का, तो आपके जो आपको पसंद है ऐसा स्वाद आप बना सकत हैं, यहां कॉमन बनेगा सभी के लिए, गर पे आप अपने इस साथ से बना सकते हैं, तो तीन बातें अभी हो गई, एक है नीजरू प्वास, दूसरा है एनिमा, एनिमा के बारे में हम बाद में चर्चा करेंगे, और तीसरा है इस्चूस, तो तीनों मिलकर सभ़ए करेंग अंदर से शरीर के शरीर स्वच्छ हो जाएगा, स्वच्छ हो जाएगा, चाहे किसी को कोई भी प्रोब्लेम हो देखो, मैं बार बार रिपीट हरते रेता हूं, कि जिसे किसी को ऐसा सवाल ना उठे, कि मुझे डायबीटी से तो मैं क्या करूं, मैं क्या खाओं, कौथा रस सफाई होगी तो सफाई के आवश्यक्ता है तो यह सफाई कर लेंगे तो चाहें डाइबिटीज बीपी इसीडिटी माइग्रेंट कुछ भी हो अट्रेश ब्लोकेज है संतान नहीं होते हैं या एक्षवाइब कोई भी कोई भी श्यारिक समश्या यानि कि जिसे हम रोग केते हैं कोई भी रोग हो इलाद केवल यह थे उप्चार केवल यह थे जोंकि कारण यह थे है कारण यह है शरीर में जमा हुआ मल और मल का कारण है मुँ से डाला गया आयोध्य आहा तो अब हमारी समझ में आ गया है कि जो भी हमसे बलती हो गए अब सुदारना है तो मल्ग को निकादना एक लोगों को हटाने की जड़ है तो एक मल्ग निकादने के लिए एक तीन बाते हम ने बेखी आगे हम बाते करेंगे तो अब हम यहां ब्रैक करकेंगे और ब्रैक के बाद फिर से यहां आ जाएंगे अपनी सीट ले जाएंगे